हेलो दोस्तो गुड मॉर्निंग आज फिर से हम लोग धनवाद निकले हैं और आपको पिछला बार में दिखाया होंगे उस टेम काफी मॉर्निंग का समय था लगबाग में मांग छे बजे का सपास में था बहुत एक ज्यादा कोहरा था आज फिर से निकले वे लेकिन आज उत पहाड को वना दूर से दिखाएंगे अगर साथ दिखाएंगे दिखाने को कुछिस करेंगीि बने रहिए तब-तक हम आपको ौद पारासनाध के पहाड का समचे वह हैं यह थेक्ए हम आपको दिखा रहें है जूम करके हैं यह तुल नहीं दो और आमको हुआ है। आपको वाइट करहका दिकता, आगहं दिक्टवा करहा कांडिर , आपको वाइट कराव करनें दिक्ता दिक्ताव मन्नें रहें। अधिल काथी उत्चा में है, यह तब काथ यह ज़ोड़ का सब्से परोगत पर है.. पारसनाद पहाड है इदा और आभी हम लोग रूखे वे हैं यह नेस्नल आइवे हैं हम लोग भी जा रहे हैं दमबाद और यह देखें धाड़ी है इस तरह पुझाना है अभी आफी अभी तो साफ है जिस दिन सेकेंड और फर्ष्ट पार में दमबा जा रहे थे हैं श्यंको पारसनाद पहाड और यह पूरा पहाड जितना है पहाड को पर काफी मंदिर भी है वो जो मंदिर हम आपको दिखाए तो में मंदिर था मैं देखें जितना भी सब पारसनाद पहाड है इस चोटा सा वाइट कलर को दिखता आगा यह सब भी मंदीर ही है यह सब मंदीर ही है पहाड़ी पहाड़ से दिखने रहा है करन से सामने हम लोग फिर से पहुंच गए है धनवाद जिला में देखें आपका यहां धनवाद का बोड लगा हुआ है काला हीरा फिर से स्वागा था आपको काला हीरा की धर्ती धनवाद में आपका हादी कविनांदन करता है यह बोड लगा हुआ है हम लोग अब इस मार्केट वला रोड में हम लोगों कुछ सके हैं कि यहां से नेशनल हैवेज को हम लोग छोड़ते हैं यह दनवाद का पहला अपार्टमेंट यहां सबको दिखना सुरू हो गया है यहां पर हम लोग मार्केट में अंदर आए नेशनल हैवेज छोड़ कर कुछ दूरी अंदर आए और चारो तरफ अभी तो रोड बना दिया है पहले तो रोड बनावा नहीं था अभी कुछ धि देखें विधायक के हाथ है और मार्केट हम लोग है अभी तो काफी दूर में में मार्केट कुछ दूरी में आए बरवड़ा थाना कास-पास में हम लोग है यह देखें पानेली पहुंच गए हैं और एक रिष्ट्रेंट को नास्ता कर रहे हैं देखें काफी मेंटेट के साफ सुत्रा और अच्छा लगा देखें चाल तरफ यह हैं बिहार कुछिं के तरफ से यह दार बातरूम लेडी सेंस और यह हैं मेंगेट अच्छा है यह टेबल बगरा है काफी सुन्दर है मेंटेन के आवा साफ सुपाई विध्यान भी है यह रिष्ट्रेसन काउंटर है 22 जन्वरी 2024 इस डेट को तो सबको आज आधी होगा कि क्या है इस डेट आज है यह विध्या में स्री राम लॉल्ला का प्रान परतिष्ठा जो लगेंदर मोदी द्वारा किया गया है और हमारे गाव में एक छोटा सा मंदिर है इसमें भी सजार वट किया गया है और घरों मे जिन्जार में चंदा है और एक और मंदीर आगे है के वह रमान जी का मंदीर है कि महाँ भी दिन पूजा पास्ट की प्रान परतिष्ठा का तुआ है कैने यहां पर सुले राम जी का प्राट हो रहा है थैं यह कि हैं कि हम अधेन wraz बाराम विया राम राम विया राम